नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में share bazar के इतिहास के बारे में बात कर रहे हैं। एक share bazar, इक्विटी बाजार या share bazar शेयरों के खरीदारों और विक्रेताओं का एकत्रीकरण है, जिन्हें शेयर भी कहा जाता है, जो व्यवसायों पर स्वामित्व के दावों का प्रतिनिधित्व करते हैं। इनमें सार्वजनिक stock एक्सचेंज में सूचीबद्ध प्रतिभूतियां शामिल हो सकती हैं, साथ ही stock जो केवल निजी तौर पर कारोबार किया जाता है, जैसे निजी कंपनियों के शेयर जो इक्विटी क्राउडफंडिंग प्लेटफॉर्म के माध्यम से निवेशकों को बेचे जाते हैं। share bazar में निवेश अक्सर स्टॉक ब्रोकरेज और इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के माध्यम से किया जाता है। निवेश आमतौर पर निवेश की रणनीति को ध्यान में रखकर किया जाता है। stock को उस देश द्वारा वर्गीकृत किया जा सकता है जहां कंपनी का अधिवास है। उदाहरण के लिए, नेस्ले और नोवार्टिस स्विट्जरलैंड में अधिवासित हैं और छह स्विस एक्सचेंज में कारोबार करते हैं, इसलिए उन्हें स्विस share bazar के हिस्से के रूप में माना जा सकता है। हालांकि शेयरों को अन्य देशों में एक्सचेंजों पर भी कारोबार किया जा सकता है। उदाहरण के लिए, अमेरिकी जमाकर्ता के रूप में अमेरिकी शेयर बाजारों पर प्राप्तियां, एडीआर। बाजारों का आकार। दुनिया भर में इक्विटी समर्थित प्रतिभूतियों का कुल बाजार पूंजीकरण 1980 में यूएस दो डॉलर और पचास सेंट ट्रिलियन से बढ़कर 2019 के अंत में यूएस तिरासी डॉलर और तिरपन सेंट ट्रिलियन हो गया। 31 दिसंबर 2019 तक दुनिया भर में सभी शेयरों का कुल बाजार पूंजीकरण लगभग यूएस सत्तर डॉलर और पचहत्तर सेंट ट्रिलियन था। 2016 तक दुनिया में 60 stock एक्सचेंज हैं। इनमें से 16 एक्सचेंज हैं जिनका बाजार पूंजीकरण एक डॉलर ट्रिलियन या उससे अधिक है और उनका वैश्विक बाजार पूंजीकरण का सतासी प्रतिशत हिस्सा है। ऑस्ट्रेलियन सिक्योरिटीज एक्सचेंज के अलावा ये 16 एक्सचेंज उत्तरी अमेरिका, यूरोप या एशिया में हैं। देश के अनुसार जनवरी 2021 तक सबसे बड़े share bazar संयुक्त राज्य अमेरिका लगभग पचपन दशमलव नौ प्रतिशत में हैं। इसके बाद जापान लगभग सात दशमलव चार प्रतिशत और चीन लगभग पाँच दशमलव चार प्रतिशत हैं। share bazar stock एक्सचेंज एक एक्सचेंज या बोर्स है जहां stock ब्रोकर और व्यापारी शेयर, इक्विटी stock.
बॉन्ड और अन्य प्रतिभूतियों को खरीद और बेच सकते हैं। कई बड़ी कंपनियों के शेयर stock एक्सचेंज में लिस्टेड होते हैं। यह stock को अधिक तरल बनाता है और इस प्रकार कई निवेशकों के लिए अधिक आकर्षक बनाता है। एक्सचेंज निपटान के गांटर के रूप में भी कार्य कर सकता है। इन और अन्य शेयरों का कारोबार ओवर द काउंटर ओटीसी यानी डीलर के माध्यम से भी किया जा सकता है। कुछ बड़ी कंपनियों के stock विभिन्न देशों में एक से अधिक एक्सचेंजों पर सूचीबद्ध होंगे, ताकि अंतर्राष्ट्रीय निवेशकों को आकर्षित किया जा सके। stock एक्सचेंज अन्य प्रकार की प्रतिभूतियों को भी कवर कर सकते हैं, जैसे कि निश्चित ब्याज प्रतिभूतियाँ, बॉन्ड या कम बार बार डेरिवेटिव, जिनके ओटीसी कारोबार की संभावना अधिक होती है। शेयर बाजारों में व्यापार का अर्थ है किसी stock का स्थानांतरण पैसे के बदले में या विक्रेता से खरीदार को सुरक्षा। इसके लिए इन दोनों पक्षों को एक कीमत पर सहमत होने की आवश्यकता है। इक्विटी, stock या शेयर किसी विशेष कंपनी में एक स्वामित्व हित प्रदान करते हैं। शेयर बाजार में भाग लेने वाले छोटे व्यक्तिगत stock निवेशकों से लेकर बड़े निवेशकों तक होते हैं, जो दुनिया में कहीं भी स्थित हो सकते हैं, और इसमें बैंक, बीमा कंपनियाँ, पेंशन फंड और हेज फंड शामिल हो सकते हैं। उनके खरीदने या बेचने के ऑर्डर उनकी ओर से stock एक्सचेंज ट्रेडर द्वारा निष्पादित किए जा सकते हैं। कुछ एक्सचेंज भौतिक स्थान होते हैं जहां लेन देन एक व्यापारिक मंजिल पर किया जाता है, जिसे खुली चिल्लाहट के रूप में जाना जाता है। इस पद्धति का उपयोग कुछ stock एक्सचेंजों और कमोडिटी एक्सचेंजों में किया जाता है और इसमें बोली लगाने और कीमतों की पेशकश करने वाले व्यापारी शामिल होते हैं। अन्य प्रकार के stock एक्सचेंज में कंप्यूटरों का एक नेटवर्क होता है जहां व्यापार इलेक्ट्रॉनिक रूप से किए जाते हैं। ऐसे एक्सचेंज का एक उदाहरण नैस्डैक है। एक संभावित खरीदार एक stock के लिए एक विशिष्ट कीमत की बोली लगाता है और एक संभावित विक्रेता उसी stock के लिए एक विशिष्ट कीमत पूछता है। बाजार में खरीदने या बेचने का मतलब है कि आप stock के लिए किसी भी मांग मूल्य या बोली मूल्य को स्वीकार करेंगे। जब बोली और पूछ मूल्य मेल खाते हैं तो पहले आओ, पहले पाओ के आधार पर एक बिक्री होती है। यदि किसी दिए गए मूल्य पर कई बोलीदाता हैं। stock एक्सचेंज का उद्देश्य खरीदारों और विक्रेताओं के बीच प्रतिभूतियों के आदान प्रदान की सुविधा प्रदान करना है।
इस प्रकार एक बाजार प्रदान करना है। एक्सचेंज सूचीबद्ध प्रतिभूतियों पर रियल टाइम ट्रेडिंग जानकारी प्रदान करते हैं, जिससे मूल्य खोज की सुविधा मिलती है। न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज NYSE एक भौतिक एक्सचेंज है, जिसमें किसी भी स्थान के साथ साथ ट्रेडिंग फ्लोर पर इलेक्ट्रॉनिक रूप से ऑर्डर देने के लिए हाइब्रिड मार्केट है। ट्रेडिंग फ्लोर पर निष्पादित ऑर्डर एक्सचेंज सदस्यों के माध्यम से प्रवेश करते हैं और एक फ्लोर ब्रोकर के पास प्रवाहित होते हैं, जो ऑर्डर को ट्रेड करने के लिए उस stock के लिए नामित मार्केट मेकर डीएमएम के लिए फ्लोर ट्रेडिंग पोस्ट को इलेक्ट्रॉनिक रूप से ऑर्डर सबमिट करता है। डीएमएम का काम दो तरफा बाजार बनाए रखना है। जब कोई अन्य खरीदार या विक्रेता नहीं होते हैं तो सुरक्षा खरीदने और बेचने का आदेश देते हैं। यदि कोई बिड आस्क स्प्रेड मौजूद है तो तुरंत कोई व्यापार नहीं होता है। इस मामले में डीएमएम अंतर को बंद करने के लिए अपने स्वयं के संसाधनों, धन या stock का उपयोग कर सकता है। एक बार व्यापार करने के बाद विवरण टेप पर रिपोर्ट किया जाता है और ब्रोकरेज फर्म को वापस भेज दिया जाता है, जो उस निवेशक को सूचित करता है जिसने ऑर्डर दिया था। कंप्यूटर एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, खासकर प्रोग्राम ट्रेडिंग के लिए। नास्डैक एक इलेक्ट्रॉनिक एक्सचेंज है, जहां सभी ट्रेडिंग कंप्यूटर नेटवर्क पर की जाती है। प्रक्रिया न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज के समान है। एक या एक से अधिक नास्डैक बाजार निर्माता हमेशा एक बोली प्रदान करेंगे और उस कीमत के बारे में पूछेंगे जिस पर वे हमेशा अपना stock खरीदेंगे या बेचेंगे। पेरिस बोर्स, जो अब यूरोनेक्स्ट का हिस्सा है, एक ऑर्डर संचालित इलेक्ट्रॉनिक स्टॉक एक्सचेंज है। इसे 1980 के दशक के अंत में स्वचालित किया गया था। 1980 के दशक से पहले इसमें एक ओपन आउटरी एक्सचेंज शामिल था। stock ब्रोकर पालिस ब्रोंगनियाट के ट्रेडिंग फ्लोर पर मिले। 1986 में कैट्स ट्रेडिंग सिस्टम शुरू किया गया था और ऑर्डर मिलान प्रणाली पूरी तरह से स्वचालित थी। stock ट्रेडिंग करने वाले लोग सबसे लोकप्रिय एक्सचेंज पर व्यापार करना पसंद करेंगे क्योंकि इससे संभावित काउंटर पार्टियों की सबसे बड़ी संख्या, एक विक्रेता के लिए खरीदार, एक खरीदार के लिए विक्रेता, और शायद सबसे अच्छी कीमत मिलती है। हालांकि हमेशा विकल्प रहे हैं जैसे दलाल एक्सचेंज के बाहर व्यापार करने के लिए पार्टियों को एक साथ लाने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ तीसरे बाजार जो लोकप्रिय थे, वे हैं इंस्टानेट और बाद में द्वीप और द्वीप समूह। बाद के दो को क्रमशः नैस्डैक और एनवाईएसई द्वारा अधिग्रहित किया गया है। एक फायदा यह है कि यह एक्सचेंज के कमीशन से बचता है।
हालाँकि, इसमें प्रतिकूल चयन जैसी समस्याएँ भी हैं। वित्तीय नियामकों ने डार्क पूल की जाँच की है। बाजार सहभागियों में व्यक्तिगत खुदरा निवेशक, संस्थागत निवेशक जैसे पेंशन फंड, बीमा कंपनियाँ, mutual fund, index fund, exchange traded fund, hedge fund, निवेशक समूह, बैंक और विभिन्न अन्य वित्तीय संस्थान और सार्वजनिक रूप से कारोबार करने वाले निगम भी शामिल हैं। उनके अपने शेयर। व्यक्तियों के लिए निवेश को स्वचालित करने वाले रोबो सलाहकार भी प्रमुख भागीदार हैं। बाजार भागीदारी की जनसांख्यिकी संपादित करें। अप्रत्यक्ष बनाम प्रत्यक्ष निवेश। अप्रत्यक्ष निवेश में परोक्ष रूप से शेयरों का स्वामित्व शामिल है, जैसे कि म्यूचुअल फंड या एक्सचेंज ट्रेडेड फंड के माध्यम से। प्रत्यक्ष निवेश में शेयरों का प्रत्यक्ष स्वामित्व शामिल होता है। व्यक्तियों द्वारा stock का प्रत्यक्ष स्वामित्व उन्नीस सौ बानवे में 17.8 प्रतिशत से बढ़कर 2007 में 17.9 प्रतिशत हो गया। इन होल्डिंग्स का औसत मूल्य 14,778 डॉलर से बढ़कर 17,000 डॉलर हो गया। सेवानिवृत्ति खातों के रूप में अप्रत्यक्ष भागीदारी उन्नीस सौ बानवे में उनतालीस दशमलव तीन प्रतिशत से बढ़कर 2007 में बावन दशमलव छह प्रतिशत हो गई। इन खातों का औसत मूल्य उस समय बाईस हजार डॉलर से पैंतालीस हजार डॉलर से दोगुना से अधिक था। राइटक्विस्ट स्पिजमैन और स्ट्रेप्यूलेव संयुक्त राज्य अमेरिका में प्रत्येक पर कर लगाने के तरीके में अंतर के लिए प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष होल्डिंग्स में अंतर वृद्धि का श्रेय देते हैं। पेंशन फंड और 401 किलो सेकंड। अप्रत्यक्ष भागीदारी के दो सबसे आम वाहनों में निवेश पर तभी कर लगाया जाता है, जब खातों से धनराशि निकाल ली जाती है। इसके विपरीत, stock को सीधे खरीदने के लिए इस्तेमाल किया गया पैसा कराधान के अधीन है क्योंकि वे धारक के लिए कोई लाभांश या पूंजीगत लाभ उत्पन्न करते हैं। इस प्रकार वर्तमान कर संहिता व्यक्तियों को अप्रत्यक्ष रूप से निवेश करने के लिए प्रोत्साहित करती है। आय और धन के स्तर से भागीदारी। भागीदारी की दरें और जोत का मूल्य आय के सभी स्तरों में महत्वपूर्ण रूप से भिन्न होता है। आय के निचले भाग में 5.5 प्रतिशत परिवारों के पास प्रत्यक्ष रूप से stock है और 10.7 प्रतिशत परोक्ष रूप से सेवानिवृत्ति खातों के रूप में stock रखते हैं।
आय के शीर्ष दशमक की प्रत्यक्ष भागीदारी दर सैंतालीस दशमलव पाँच प्रतिशत है और एक अप्रत्यक्ष भागीदारी दर नवासी दशमलव छह प्रतिशत के सेवानिवृत्ति खातों के रूप में है। आय के निचले क्विंटाइल में सीधे स्वामित्व वाले stock का औसत मूल्य चार हज़ार डॉलर है और 2007 की आय के शीर्ष दशमांश में अठहत्तर हज़ार छह सौ डॉलर है। एक ही वर्ष में समान दो समूहों के लिए सेवानिवृत्ति खातों के रूप में अप्रत्यक्ष रूप से आयोजित stock का औसत मूल्य क्रमशः छह हज़ार तीन सौ डॉलर और दो लाख चौदह हज़ार आठ सौ डॉलर है। चूँकि आय वितरण के निचले आधे हिस्से में 2008 के परिवारों की महान मंदी ने प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से 2007 में तिरपन दशमलव दो प्रतिशत से 2013 में अड़तालीस दशमलव आठ प्रतिशत तक अपनी भागीदारी दर को कम कर दिया है। जबकि इसी अवधि में आय वितरण के शीर्ष दशमांश में परिवारों को थोड़ा सा बढ़ी हुई भागीदारी इक्यानवे दशमलव सात प्रतिशत से बानवे दशमलव एक प्रतिशत हो गई। आय वितरण के निचले आधे हिस्से में प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष होल्डिंग्स का औसत मूल्य 2007 में तिरपन हजार आठ सौ डॉलर से थोड़ा नीचे गिरकर 2013 में तिरपन हजार छह सौ डॉलर हो गया। पंद्रह शीर्ष दशमक में सभी होल्डिंग्स का औसत मूल्य एक ही समय में नौ लाख बयासी हजार डॉलर से गिरकर नौ लाख उनहत्तर हजार तीन सौ डॉलर हो गया। पंद्रह दो हजार तेरह तक संपूर्ण आय वितरण में सभी stock होल्डिंग्स का औसत मूल्य दो लाख उनहत्तर हजार नौ सौ डॉलर है। जाति और लिंग के आधार पर भागीदारी। share bazar के स्वामित्व की नस्लीय संरचना से पता चलता है कि गोरों के नेतृत्व वाले घरों में क्रमशः अश्वेतों और हिस्पैनिक्स के नेतृत्व वाले परिवारों की तुलना में लगभग चार और छह गुना अधिक stock होने की संभावना है। 2011 तक प्रत्यक्ष भागीदारी की राष्ट्रीय दर 19.6 प्रतिशत थी। श्वेत परिवारों के लिए भागीदारी दर 24.5 प्रतिशत थी। अश्वेत परिवारों के लिए यह 6.4 प्रतिशत थी और हिस्पैनिक परिवारों के लिए यह 4.3 प्रतिशत थी। 401 के स्वामित्व के रूप में अप्रत्यक्ष भागीदारी 42.1 प्रतिशत की राष्ट्रीय भागीदारी दर। श्वेत परिवारों के लिए छियालीस दशमलव चार प्रतिशत, अश्वेत परिवारों के लिए इकतीस दशमलव सात प्रतिशत और हिस्पैनिक परिवारों के लिए पच्चीस दशमलव आठ प्रतिशत की दर के साथ एक समान पैटर्न दिखाती है। विवाहित जोड़ों के नेतृत्व वाले परिवारों ने राष्ट्रीय औसत से ऊपर की दरों पर भाग लिया।
जिसमें 25.6 प्रतिशत ने प्रत्यक्ष रूप से भाग लिया और 53.4 परसेंट अप्रत्यक्ष रूप से सेवानिवृत्ति खाते के माध्यम से भाग लिया। पुरुषों के नेतृत्व वाले 14.7 प्रतिशत परिवारों ने सीधे बाजार में भाग लिया और 33.4 प्रतिशत स्वामित्व वाले stock सेवानिवृत्ति खाते के माध्यम से। 12.6 प्रतिशत महिला प्रधान परिवारों के पास प्रत्यक्ष रूप से stock और 28.7 प्रतिशत के स्वामित्व वाले stock परोक्ष रूप से हैं। शेयर बाजार में भागीदारी के निर्धारक और संभावित स्पष्टीकरण। विसिंग जोर्गेनसन द्वारा 2003 के एक पत्र में निवेश से जुड़ी निश्चित लागतों के एक समारोह के रूप में धन और आय समूहों के साथ भागीदारी की अनुपातहीन दरों की व्याख्या करने का प्रयास किया गया है। उनके शोध का निष्कर्ष है कि प्रति वर्ष 200 डॉलर की एक निश्चित लागत यह समझाने के लिए पर्याप्त है कि क्यों सभी अमेरिकी परिवारों में से लगभग आधे बाजार में भाग नहीं लेते हैं। भागीदारी दरों को शिक्षा के स्तर के साथ दृढ़ता से सहसंबंधित दिखाया गया है। इस परिकल्पना को बढ़ावा देने के लिए कि बाजार भागीदारी की जानकारी और लेन देन लागत अधिक शिक्षित परिवारों द्वारा बेहतर ढंग से अवशोषित की जाती है। व्यवहारिक अर्थशास्त्री हैरिस होंग, जेफ्री कुबेक और जेरेमी स्टीन का सुझाव है कि समुदायों की सामाजिकता और भागीदारी दर का बाजार में भाग लेने के किसी व्यक्ति के निर्णय पर सांख्यिकीय रूप से महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। उनके शोध से संकेत मिलता है कि औसत से अधिक भागीदारी दर वाले राज्यों में रहने वाले सामाजिक व्यक्तियों के भाग लेने की संभावना उन व्यक्तियों की तुलना में पाँच प्रतिशत अधिक है जो उन विशेषताओं को साझा नहीं करते हैं। इस घटना को लागत के संदर्भ में भी समझाया गया है। बाजार के कामकाज का ज्ञान समुदायों के माध्यम से फैलता है और इसके परिणामस्वरूप निवेश से जुड़े लेनदेन की लागत कम हो जाती है। इतिहास। बारहवीं सदी के फ्रांस में दरबारियों के परिवर्तन का संबंध बैंकों की ओर से कृषि समुदायों के ऋणों के प्रबंधन और विनियमन से था, क्योंकि ये लोग भी कर्ज के साथ व्यापार करते थे, इसलिए उन्हें पहले दलाल कहा जा सकता था। इटालियन इतिहासकार लोदोविको गुइकियार्डिनी ने वर्णन किया कि कैसे तेरहवीं शताब्दी के अंत में ब्रुग्स कमोडिटी व्यापारियों ने वान डेर बेउस नामक एक परिवार के स्वामित्व वाले एक बाजार चौक पर बाहर इकट्ठा किया और 140 नौ में वे ब्रुग्स बेर्स बन गए, जो कि संस्थागत रूप से किया गया था। तब तक।
एक अनौपचारिक बैठक। विचार जल्दी से फ्लैंडर्स और पड़ोसी देशों में फैल गया और बेउर्जेन जल्द ही गैंट और रॉटरडैम में खुल गया। तेरहवीं शताब्दी की शुरुआत से ब्रुग्स में मौजूद अंतर्राष्ट्रीय व्यापारियों और विशेष रूप से इतालवी बैंकरों ने स्टॉक मार्केट एक्सचेंज के लिए जगह को परिभाषित करने के लिए अपने देशों में इस शब्द को वापस ले लिया। पहले इटालियंस, बोर्सा, लेकिन जल्द ही फ्रेंच, बोर्स भी। जर्मन, बोर्स, रूसी, बिरसा, चेक, बुर्जा, स्वीडन, बोर्स, डैन और नॉर्वेजियन, बियार। ज्यादातर भाषाओं में यह शब्द मनी बैग के साथ मेल खाता है, जो लैटिन बरसा से जुड़ा है, जिससे जाहिर तौर पर वैन डेर बेर्स परिवार का नाम भी मिलता है। तेरहवीं शताब्दी के मध्य में वेनिस के बैंकरों ने सरकारी प्रतिभूतियों में व्यापार करना शुरू किया। तेरह सौ इक्यावन में विनीशियन सरकार ने सरकारी धन की कीमत कम करने के इरादे से अफवाहें फैलाने पर रोक लगा दी। चौदहवीं शताब्दी के दौरान पीसा, वेरोना, जेनोआ और फ्लोरेंस के बैंकरों ने भी सरकारी प्रतिभूतियों में व्यापार करना शुरू किया। यह केवल इसलिए संभव था क्योंकि ये स्वतंत्र शहर राज्य थे जो एक ड्यूक द्वारा शासित नहीं बल्कि प्रभावशाली नागरिकों की एक परिषद द्वारा शासित थे। इतालवी कंपनियां भी शेयर जारी करने वाली पहली थीं। सोलहवीं शताब्दी में इंग्लैंड और निम्न देशों की कंपनियों ने इसका अनुसरण किया। इस समय के आसपास एक संयुक्त stock कंपनी, जिसका stock शेयरधारकों के संयुक्त स्वामित्व में है, उभरा और यूरोपीय लोगों ने नई दुनिया नामक उपनिवेश के लिए महत्वपूर्ण बन गया। डच ईस्ट इंडिया कंपनी 1602 में स्थापित एक निश्चित पूंजी stock प्राप्त करने वाली पहली संयुक्त stock कंपनी थी और इसके परिणामस्वरूप एम्स्टर्डम एक्सचेंज में कंपनी के stock में निरंतर व्यापार हुआ। इसके तुरंत बाद विभिन्न डेरिवेटिव में एक जीवंत व्यापार, जिसमें विकल्प और रेपो एम्स्टर्डम बाजार में उभरा। डच व्यापारियों ने भी शॉर्ट सेलिंग का बीड़ा उठाया, एक ऐसी प्रथा जिसे डच अधिकारियों ने 1610 की शुरुआत में प्रतिबंधित कर दिया था। संयुक्त राज्य America, United Kingdom, Japan, Bharat, चीन, Canada, Germany, Frankfurt stock exchange, France, दक्षिण कोरिया और नीदरलैंड में दुनिया के सबसे बड़े बाजारों के साथ अब लगभग हर विकसित और सबसे विकासशील अर्थव्यवस्थाओं में share bazar हैं।
डॉट शेयर बाजार सूचकांक। वैश्विक, क्षेत्रीय या स्थानीय बाजारों में कीमतों के उतार चढ़ाव को स्टॉक मार्केट इंडेक्स नामक मूल्य सूचकांकों में कैद किया जाता है, जिनमें से कई हैं, उदा. S N P, F T S E और यूरोनेक्स्ट सूचकांक। ऐसे सूचकांक आमतौर पर बाजार पूंजीकरण भारित होते हैं, जिनमें भार सूचकांक में stock के योगदान को दर्शाते हैं। बदलते कारोबारी माहौल को प्रतिबिंबित करने के लिए stock को शामिल, बहिष्कृत करने के लिए सूचकांक के घटकों की अक्सर समीक्षा की जाती है। निवेश रणनीतियाँ। कई रणनीतियों को मौलिक विश्लेषण या तकनीकी विश्लेषण के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। मौलिक विश्लेषण एसईसी फाइलिंग, व्यापार प्रवृत्तियों और सामान्य आर्थिक स्थितियों में पाए गए वित्तीय विवरणों द्वारा कंपनियों का विश्लेषण करने के लिए संदर्भित करता है। तकनीकी विश्लेषण कंपनी की वित्तीय संभावनाओं की परवाह किए बिना ऐतिहासिक प्रदर्शन के आधार पर मूल्य प्रवृत्तियों की भविष्यवाणी करने के प्रयास के लिए चार्ट और मात्रात्मक तकनीकों के उपयोग के माध्यम से बाजारों में मूल्य क्रियाओं का अध्ययन करता है। एक तकनीकी रणनीति का एक उदाहरण जॉन डब्ल्यू हेनरी और एड सेकोटा द्वारा उपयोग की जाने वाली ट्रेंड फॉलोइंग विधि है, जो मूल्य पैटर्न का उपयोग करती है और जोखिम प्रबंधन और विविधीकरण में भी निहित है। इसके अतिरिक्त, कई लोग निष्क्रिय इंडेक्स फंड के माध्यम से निवेश करना चुनते हैं। इस पद्धति में एक व्यक्ति पूरे शेयर बाजार या शेयर बाजार के कुछ खंड, जैसे एस एंड पी 500 इंडेक्स या विल्शेयर 5000 का एक पोर्टफोलियो रखता है। इस रणनीति का मुख्य उद्देश्य विविधीकरण को अधिकतम करना, लाभ प्राप्त करने से करों को कम करना और शेयर बाजार की सामान्य प्रवृत्ति को बढ़ाने के लिए सवारी करना है। जिम्मेदार निवेश केवल मौलिक विश्लेषण के आधार पर दीर्घकालिक क्षितिज पर जोर देता है और निवेश की अपेक्षित वापसी में खतरों से बचने की आवश्यकता होती है। सामाजिक रूप से जिम्मेदार निवेश एक और निवेश प्राथमिकता है। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मुझे आशा है कि आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। कृपया सबसे अच्छे वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।